हे गाइस, मैं Ashish Dewangan आप सभी का मेरे YouTube channel DC study hub में स्वागत करता हूं। आज मैं आपके लिए इंग्लिश का एक टॉपिक स्पॉटिंग एरर्स का पार्ट वन लेकर आया हूं। स्पॉटिंग एरर्स का मतलब यह है कि आपको किसी सेंटेंस में यह पहचानना है कि गलती कहाँ है। डेफिनेटली इसके लिए हमें ग्रामर्स के रूल जानने बहुत जरूरी हैं। फिर भी मैं आपको क्या करूंगा, एक एक सेंटेंस एक्सप्लेन करूंगा और उसके रूल बतलाऊंगा और उस रूल को उस सेंटेंस में फॉलो कैसे करना है ये भी मैं आपको सिखलाने वाला हूं। रूल्स को अच्छे से समझने के लिए मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहिए। और हाँ, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाले नए Videos के नोटिफिकेशन मिलते रहें। आइए चलते हैं sentence number one. Many a student are absent but others are present. अब देखिए, यदि सेंटेंस की शुरुआत मेनी अ से हो, किससे हो, मेनी अ से हो, तो उसके बाद नाउन हमारा सिंगुलर होगा और वर्ब भी सिंगुलर होगा। ठीक है, तो ये दिखा आपको मेनी अ, तो नाउन क्या होना चाहिए, सिंगुलर। सिंगुलर है, ओके। उसके बाद वर्ब भी क्या होना चाहिए, सिंगुलर होना चाहिए। तो यहां आर नहीं होगा, आर के बदले क्या होगा, इज होगा। तो ये गलत हो गया, यहां क्या होगा, इज होगा। अच्छा, एक चीज और याद रखिएगा, यदि केवल मेनी आए तो उसके बाद आपका नाउन प्लूरल होगा और वर्ब भी प्लूरल हो जाएगा। मतलब यहां ए नहीं रहता तो क्या होता, many students are absent but others are present, ऐसा हो जाता। ठीक है, दूसरा देखते हैं, a great many custom is found in India. अब याद रखिएगा, सेंटेंस की शुरुआत किससे हो, अ ग्रेट मेनी से हो, तो आने वाला अगला नाउन प्लूरल फॉर्म में होगा और वर्ब भी प्लूरल फॉर्म में ही होना चाहिए। तो गलती कहां है, अ ग्रेट मेनी कस्टम्स होना चाहिए, ना कि यहां कस्टम। तो यहां एस लगेगा और उसके बाद वर्ब क्या होगा, प्लूरल बोल रहा हूं मैं, तो इज नहीं होगा, क्या होगा, आर होगा। क्लियर हुआ? तीसरा देखिए, before entering the office he said that he is late. अब रूल याद रखिएगा, यदि सेंटेंस का मेन वर्ब पास्ट में हो, वर्ब का सेकंड फॉर्म दिख गया, तो आगे आने वाला स्ट्रक्चर भी आपका पास्ट फॉर्म में होगा। देखते हैं, before entering the office he said, ये क्या दिखा आपका, मेन वर्ब किसमें दिख रहा है, से का सेकंड फॉर्म सेड, मतलब पास्ट में दिखा, तो आगे आने वाला स्ट्रक्चर भी पास्ट में होगा। तो देखते हैं क्या दिखा यहां, ही इज लेट, इज मतलब प्रेजेंट फॉर्म हुआ, तो यहां इज नहीं होगा, इज के बदले में क्या होगा, वॉज होगा। समझ में आ रही ना आप लोग को?
चौथा नंबर देखिए, his trouser is worn out. अब याद रखिएगा रूल कि ऐसे इंस्ट्रूमेंट जिसके दो फलक होते हैं उन्हें हमेशा प्लूरल फॉर्म में लिखा जाता है, और यदि वो सब्जेक्ट के रूप में आया तो आगे आने वाला वर्ब क्या होगा, प्लूरल होगा। इंस्ट्रूमेंट जिसके डबल फलक, इसका मतलब क्या हुआ, जैसे देखिए आप एग्जांपल में pliers, pincers, scissors, pants, पतलून्स, जीन्स, पजामास, मतलब ऐसे इंस्ट्रूमेंट हो रहे हैं जिसके क्या हो रहे हैं, दो फलक। ये हो गया आपका क्या, स्पेक्टेकल्स, ठीक है, क्लियर हुआ, गोगल्स। तो अब देखिए यहां क्या दिख रहा है, ट्राउजर, his trouser, इस ट्राउजर के दो, दो फलक होते हैं, तो यहां ट्राउजर नहीं होगा, ये क्या होगा, ट्राउजर्स होगा, प्लूरल फॉर्म में, एस फॉर्म में होगा। और ये सब्जेक्ट के रूप में आया तो आगे आने वाला वर्ब भी क्या होगा, प्लूरल फॉर्म में होगा। तो यहां इज नहीं होगा, इसके बदले में क्या होगा, आर होगा, ठीक है। पांचवा नंबर देखिए, he is definitely clever than all the people. अब याद रखिए, ये देखिए ई आर फॉर्म आया, ई आर फॉर्म आया मतलब ये एडजेक्टिव का कंपैरेटिव फॉर्म आया, ठीक है। तो अब ध्यान रखिए, ई आर फॉर्म आया, ई आर फॉर्म के बाद देन आया, तो देन के बाद आपको दो चीजें खोजना है। पहला आपका ऑल दिखे तो ऑल अदर, और एनी दिखे तो एनी अदर, अदर आना चाहिए। तो यहां दिख रहा है क्या, क्लेवर ई आर फॉर्म आया, देन आया, देन के बाद, देन के बाद यहां ऑल, ऑल के बाद क्या आएगा, यहां अदर का फॉर्म आएगा। तो सही सेंटेंस आपका बन गया, he is definitely clever, cleverer than all other the people. Sorry, यहां द भी हट जाएगा तो बन जाएगा then all other people. Clear हुआ। छह नंबर देखिए, I and my friend will go together. Pronoun का ये आपका रूल है, याद रखिए पर्सन तीन प्रकार के होते हैं, first person, second person, third person. यदि आप पर्सन नहीं जानते हैं तो इसके पहले मैं वर्ब को एक्सप्लेन किया हूं, उसमें मैं पर्सन सिखाया हूं। कॉर्नर में एक आपका आई बटन दिख रहा होगा, उसे प्रेस करिए और वर्ब के वीडियो को पहले देख लीजिए, ठीक है। तो पर्सन तीन प्रकार के बताया मैं, first person, second person, third person. और एक ही सेंटेंस में पर्सन का यूज, तीनों पर्सन यूज कर दिया हो या दो पर्सन यूज कर दिया हो, तो उसका सीक्वेंस याद रखिएगा टू थ्री वन होगा। मतलब सेकंड पर्सन पहले यूज होगा, फिर थर्ड पर्सन, फिर फर्स्ट पर्सन। क्लियर है? आई फर्स्ट पर्सन है, you second person है, he she it third person है। अब देखिए यहां आई क्या हुआ, फर्स्ट पर्सन आया, माय फ्रेंड थर्ड पर्सन आया, तो इसका सीक्वेंस क्या होना चाहिए, टू थ्री वन, टू तो है नहीं, इस सेंटेंस में सेकंड पर्सन तो नहीं है, तो सीक्वेंस क्या होना चाहिए था, थ्री और वन का होना चाहिए था, जबकि यहां आई पहले आ गया है, तो सही सेंटेंस क्या बनेगा, माय फ्रेंड, ये पूरा हिस्सा उठ के शुरू में आएगा, ये क्या हो जाएगा, my friend and I will go together. Clear हो रहे हैं ना। सेवन नंबर देखिए, mathematics is my poorest subject. तो पहली बात तो मैथमेटिक नहीं होता है, क्या होगा, मैथमेटिक्स होगा। तो mathematics is my poorest subject. अब यहां रूल याद रखिएगा, आईसीएस एंडिंग शब्द जैसे मैथमेटिक्स हो गया, फिजिक्स हो गया, आपका एथिक्स हो गया, तो आईसीएस एंडिंग शब्द की सेंटेंस से शुरुआत हो तो उसे सिंगुलर माना जाता है और आगे आने वाला वर्ब भी सिंगुलर होगा। ठीक है, तो ये मैथमेटिक्स सिंगुलर, वर्ब भी सिंगुलर, मतलब यहां गलती क्या था, एस नहीं लगा था इसलिए क्या था, गलत था। अब नोट याद रखिएगा, यदि इसके पहले कोई पॉजेसिव एडजेक्टिव का प्रयोग किया गया हो या किसी आर्टिकल द का प्रयोग किया गया हो तो उसे प्लूरल माना जाता है और आगे आने वाला वर्ब भी प्लूरल फॉर्म में होता है। जैसे देखिए इस सेंटेंस को, माई मैथमेटिक्स, तो यहां क्या दिखा, मैथमेटिक्स आईसीएस एंडिंग शब्द के पहले क्या दिखा, माई दिखा, जो कि एक एडजेक्टिव है। तो यदि ये ऐसा है तो ये इसको क्या मानते हैं, बोला मैं, प्लूरल मानते हैं, और आगे आने वाला वर्ब भी क्या होगा, प्लूरल फॉर्म में होगा, तो इज नहीं होगा, क्या होगा, ये आर हो जाएगा। समझ रहे हैं ना बात को। नवा नंबर देखिए, he has been ill since five years. अब याद रखिएगा सिंस और फॉर का यूज, सिंस का यूज जो है पॉइंट ऑफ टाइम के लिए किया जाता है और फॉर का यूज आपको जो है पीरियड ऑफ टाइम के लिए करना है। ज्यादा इतना याद मत रखिए, सीधा याद रखिए, सिंस का यूज तभी करना है जब किसी ईयर का, मंथ का, डे का नाम दिया रहे, नाम जैसे 2010, 2020, 2015 ऐसा दिया, मतलब आपका सिंस यूज होगा। लेकिन डायरेक्ट ईयर के साथ में कोई संख्या दे दिया फाइव थ्री टू वन, मतलब सीधा आपको क्या लगा देना है, सिंस नहीं फॉर लगाना है। तो यहां सिंस नहीं क्या लगेगा, फॉर लगेगा। और इसी के बदले में सीधा रहता, क्या रहता, 2020 रहता, तो यहां क्या रहता, सिंस यूज होता। क्लियर हुआ। टेन नंबर देखिए, he told me that he will come. मैं बताया था पहले नंबर नहीं, पहले नहीं, मैं बताया था ये तीसरे नंबर में क्या बोला था, मेन वर्ब यदि पास्ट टेंस में हो तो आगे आने वाला सेंटेंस का स्ट्रक्चर भी क्या होगा, पास्ट में होगा। तो यहाँ देखिए ये क्या दिख रहा है, ही टोल्ड। टोल्ड मतलब आपका टेल का सेकंड फॉर्म होता है टोल्ड। ये पास्ट टेंस में आया मतलब आगे का स्ट्रक्चर भी पास्ट में होगा। तो देखिए दैट ही विल, विल तो आपका प्रोजेक्ट फ्यूचर में यूज होता है, लेकिन व्यू विल का जो है पास्ट फॉर्म क्या होता है, वुड होता है। तो विल का क्या हो जाएगा आपका, वुड हो जाएगा। कुछ और क्वेश्चन देखते हैं। ग्यारहवां नंबर है the baby has torn his clothes. देखिए यहां क्या है, सब्जेक्ट कौन है, बेबी है। जैसा सब्जेक्ट वैसा इस, उसका पॉजिटिव केस होता है। जैसे आई का पॉजिटिव केस क्या होगा, माई होगा। ही का पॉजिटिव केस क्या होगा, हिज होगा। अब ध्यान रखिए बेबी, बेबी चूंकि न्यूटर जेंडर की श्रेणी में आता है, देखिए मस्कुलिन जेंडर होगा तो हिज होगा, फेमिनिन जेंडर होगा तो हर होगा, और न्यूटर जेंडर का पॉजिटिव केस इट्स होता है। और बेबी जो है, बेबी को न्यूटर जेंडर की श्रेणी में रखा जाता है, इसलिए उसका पॉजिटिव केस क्या होगा, इट्स होगा। जबकि देखिए the baby has torn his, his किसका आता है, मस्कुलिन जेंडर का, और यह है आपका क्या, न्यूटर जेंडर, इसलिए यहां हिज नहीं होगा, हिज के बदले में क्या होगा, इट्स होगा, आई टी एस। समझ में आई बात। अगला देखिए नो सुनर। अच्छा सेंटेंस ये कंजंक्शन का है, यदि सेंटेंस में आपको नो सुनर दिखाई दिया तो आपको दो चीज खोजना है। नो सुनर, नो सुनर के बाद आपका हेल्पिंग वर्ब आना चाहिए और आगे चलकर कंजंक्शन के रूप में आपका देन का यूज होना चाहिए। ठीक है, सर्च करते हैं। नो सुनर हेल्पिंग वर्ब आया, हेल्पिंग वर्ब या तो डिड आता है या तो हैड आएगा। ठीक है, तो नो सुनर डिड आया, okay. I see the lion when I shouted, जैसे ही मैंने शेर को देखा वैसे ही मैं चिल्लाया। अब देखिए क्या मिला, ये तो सही है, ये भी सही है, क्या मिल रहा है आपको, व्हेन मिल रहा है, जबकि मैं क्या बोला, no sooner is followed by than. तो यहां क्या हो जाएगा, टी एच ए एन होना चाहिए, ना कि व्हेन। हार्डली या स्कार्सली आया तो आपको व्हेन खोजना है, और नो सुनर आया तो देन खोजना है। क्लियर ना। अगला है he asked where you are going. मैं बता चुका हूं इसको, आप बताइए गलती कहां है। ये देखिए ये क्या दिख रहा है, ईडी फॉर्म पास्ट फॉर्म दिख रहा है, मतलब आगे का स्ट्रक्चर भी पास्ट में होना चाहिए। तो देखिए यू आर, आर आया, ये कि प्रेजेंट फॉर्म में है तो आर नहीं होगा, आर के बदले में क्या होगा, वर होगा।
चौदह नंबर देखिए, your essay is superior than anybody else. ठीक है, अब याद रखिएगा junior, senior, superior, inferior, interior, exterior, posterior, ये सब आया तो आपको क्या खोजना है, जस्ट बाद, मतलब उसके बाद आपको देन नहीं खोजना है, टू खोजना है। देन लगा है गलत है। जैसे मैं बोलूं he is junior than Rohan, तो मैं क्या बोला, जूनियर देन, तो जूनियर देन नहीं होगा, क्या होगा, junior to, senior to, prefer to. तो यहां भी क्या हो जाएगा, your essay is superior than नहीं होगा, देन के बदले क्या होगा, देन के बदले होगा टू। ठीक, नेक्स्ट है he prevented me to go there, उसने मुझे वहां जाने के लिए क्या किया, मना किया। अब ये तो प्रीपोजिशन का है, प्रीपोजिशन में याद रखिएगा प्रिवेंट आया तो प्रीपोजिशन हमेशा हमेशा और हमेशा फ्रॉम यूज होता है। तो प्रिवेंट के बाद क्या यूज होगा, फ्रॉम प्रीपोजिशन, जबकि यहां किसका यूज हुआ है, टू का यूज हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा, फ्रॉम। अब तो सही सेंटेंस बनेगा he prevented me from, go नहीं आएगा, अब गो के बदले क्या हो जाएगा, गोइंग। फ्रॉम के बाद आईएनजी फ्रॉम फॉर्म का यूज होता है, तो बन गया sentence he prevented me from going there. सही हो गया। अब चौथा, सोलहवां नंबर देखते हैं, he is confident to win. ये भी आपका प्रीपोजिशन से रिलेटेड क्वेश्चन है। कॉन्फिडेंट आया तो कॉन्फिडेंट आया तो आपको प्रीपोजिशन क्या खोजना है, ऑफ खोजना है, ना कि टू। तो टू नहीं आएगा, टू के बदले क्या आएगा, ऑफ। सही सेंटेंस बनेगा he is confident of win. Clear. सत्रह नंबर देखिए, there are no less than fifty student, students in the class. अब याद रखिएगा दो शब्द बतला रहा हूं आपको मैं, एक है आपका लेस, एक है आपका फ्यू। लेस का यूज जो है अनकाउंटेबल नाउन के लिए किया जाता है और फ्यू का यूज आपका काउंटेबल नाउन के लिए किया जाता है। तो आप ये चेक करिए कि लेस के बाद आपका नाउन क्या है, काउंटेबल है कि अनकाउंटेबल है, गिन सकते हैं कि नहीं गिन सकते। तो देखिए लेस के बाद आपको क्या दिखा, स्टूडेंट दिखाई दे रहा है, गिन सकते हैं स्टूडेंट को, तो स्टूडेंट्स प्लूरल फॉर्म बना है मतलब गिन सकते हैं, मतलब यहां क्या यूज होगा, लेस की फ्यू, फ्यू यूज होगा, इसलिए लेस नहीं आएगा और ये क्या आएगा, फ्यू आएगा। एक चीज और याद रखिए, देन आया, देन आया मतलब कंपेरेटिव फॉर्म का यूज होगा, तो कंपेरेटिव फॉर्म मतलब ई आर फॉर्म याद रखिए, तो फ्यू नहीं आएगा, इसमें क्या लगेगा, फ्यूअर लगेगा। ठीक है, अगला देखिए अठारहवां number, walking along the street my eyes fell upon a flower. अब देखिए सेंटेंस कभी भी इस प्रकार का स्टार्ट नहीं होता है। हाँ, कुछ कंडीशन ऐसे हैं जिसमें आईएनजी फॉर्म से स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे देखिए मैं यदि सेंटेंस बोला Walking is a good exercise, तो यहाँ वॉकिंग जो यूज किया वो as a noun as a subject के रूप में यूज हो रहा है, वो सेंटेंस करेक्ट है। बट यहाँ walking as a noun as a subject के रूप में यूज नहीं हुआ है, इसलिए ये सेंटेंस का प्रॉपर फॉर्मेशन गलत है। सही सेंटेंस सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट का होगा, तो सही सेंटेंस क्या बनेगा? While I was walking along the street my eyes fell up on a flower. तो यहां क्या बनेगा? While I was walking. Clear हुआ? उन्नीसवां नंबर देखते हैं। Under the present circumstances his anger was justified. देखिए हम किसकी बात कर रहे हैं? प्रेजेंट सर्कमस्टेंसेस की बात कर रहे हैं, वर्तमान की बात कर रहे हैं। और जबकि यहां देखिए his anger was, was किसके लिए होता है? पास्ट फॉर्म के लिए होता है। तो दोनों कैसे पॉसिबल है? यदि हम प्रेजेंट की बात कर रहे हैं तो इधर का हिस्सा भी प्रेजेंट में होना चाहिए। तो बनेगा आपका sentence under the present circumstances his anger was नहीं, प्रेजेंट फॉर्म रहेगा क्या, इज जस्टिफाइड हो जाएगा। अब लास्ट देखते हैं, I don't know what have you, what have you done with your money. देखिए ये सेंटेंस कहीं भी आपका क्वेश्चन मार्क दिखाई दे रहा है क्या? नहीं दिखाई दे रहा है। तो क्वेश्चन मार्क वाला मतलब क्वेश्चन सेंटेंस ये नहीं है। अब नहीं है क्वेश्चन सेंटेंस, देखिए I don't know, इसमें कोई गलती नहीं है। अब देखिए यहां आप देखिए डब्ल्यू एच वर्ड के बाद हेल्पिंग वर्ब जस्ट आता है, मतलब वो क्वेश्चन सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है, जबकि ये क्वेश्चन सेंटेंस ही नहीं है, तो यहां हैव नहीं आएगा। तो हैव जाएगा कहां? हैव जाएगा सब्जेक्ट के बाद। मतलब सही सेंटेंस क्या बनेगा? I don't know what you have done with your money. Clear? यदि क्वेश्चन सेंटेंस रहता तो हैव सही था, चूंकि ये क्वेश्चन सेंटेंस नहीं है इसलिए हैव बाद में जाएगा। यहां व्हाट का अर्थ प्रोनाउन के रूप में होता है जो। फ्रेंड्स, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट्स करके बताइए, और यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। और हाँ, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thank you very much.